अरी यार ये तो काफी ज़्यादा रात हो गई है और ऐसा लग रहा है कि बारेश भी काफी जोड़ो के होने वाली है मुझे जल्दी से यहाँ से निकलना पड़ेगा जल्दी जाता होने तो फ्रेंजन में एक बुस्ता हो जाएंगे अरी यार मेरी कोई मदद कर दो एक मिनट ये किसकी आवास थी अरी यार यहाँ पर तेक बच्चा है क्या हो गया बच्चे तुम रो क्यों रहो मेरी क्रेंग मा मुझे काफी ज़्यादा मालती है इसलिए मैं घर से बाहर निकल गया हूँ अगर मैं उनके पाच गया तो वो फि सुक लगी है डेंसर नए बच्चे मेरे घर में बहुत साथ खाना है तुम जितना चाहूँ उतना खा सकते हो चलो चलो अब मेरे पीछे चलो मेरे पास पर जादा टाइम नहीं है फ्रैंक इंबिया काफी जादा गुस्ता होंगे काफी देर हो चुकी है गाईज अपना के इस काम के बाद सिंचेन फ्रैंक्लिन चॉप सब की जान खत्रे में पड़ चुकी है तो भायों तुम्हें क्या लगता है क्या होने वाला है आगे गाइज अगर तुम्हें जानना है तो यह वीडियो तुम्हें पूरा देखना पड़ेगा पर उससे पले जल्दी से वीडि प्रब्लम देता हूं इनको अरे क्या हो गया सिंचेन और अपने साथ यह किसको लेकर क्या गया तू प्रेंक्टिन भी यह तो प्रब्लम है आपको पता है इसकी ग्रैनमा इसको हमें समारते रहती है और इसके जान लेने के पीछे पड़ी है इसलिए मैंने इसको यहां पर बच्चे को मारती है अच्छा मैं करके उसको यह ठीकाने लगाता हूं उसको भी पता लगना चीए उसने कितने बड़ी गल्ती किया पर यार अभी बार ही सो रही है आपनों लोगे काम करते हैं जल्दी चलते हैं घर के अंदर कुछ खाते पीते और सो जाते हैं अले हां मु भूख लगी है अरे हां यार सिंचन मुझे बस पांच मिनट दे बस मैं गया और तेले कुछ मस्त बनाता हूं मुझे भी काफी जोड़ों की भूख लगी है एक बार जल्दी से खापे लूँ फिर आराम से मैं यहां पर सो जाऊंगा ओ भाई यह क्या हो गया बिजली कैसे क देख रहा उन दोनों को तो मैंने इही पर बिठा है था लगता है या नीची होंगे मुझे जल्दी से जाकर के देखना पड़गा इनको बताना पड़ेगा क्या आस तो यार खाना वाना कुछ भी नहीं मिलने वाला लगता है यार सिंचन कहां चला गया लगता है चाप के भी नहीं है सिंचेन मी नहीं कहीं वो लोग जाकर के मेरे बेड़ पर नहीं सो रहे हैं मुझे जल्दीश जाकर देखना पड़ेगा यार मैं ने चाहता है यह तीनों के एक मिनट यह कौन है मेरी मेरी दरवाजे के सामने यह कुण ख़़ड़ा है टेकले मैं और कोई नहीं बन सिंचेन चौप किदे रही भाई कुस तो बोल अब यार ये तो बहुत बड़ी प्रावलम आ गई है मुझे सब ये आखिर है कौन तो जिसे खोज रहा है मैंने उसे पहले ही ठीकाने लगा दिया है और अब आरी तेरी है अरी यार वो तो अभी यहाँ पर थी अचानक कहाँ गाइब हो गई लगता है यार ये उसकी ग्रैनी होगी हाँ ये वह हो सकती है और उस ग्रैनी ने बोला जिसे मैं खोज रहा हूं उसने पहले ही ठीकाने लगा दिया है हो सकता है यार अपना सींचेन और चोटा बच्चा ग्रैनी के घर में ही होगा मुझे जल्दी से जाना पड़ेगा और जाकर के उन लोगों को खोजना पड़ेगा नहीं तो यार उनके साथ कुछ गलत ना हो जाए मुझे जो करना है जल्दी करना पड़ेगा कहीं मुझे देर ना हो जाए भाई मैं नहीं चाहता सींचेन के चोटे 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 टुकडे हो जाए गाईज उस इविल ग्रैनी ने अपना खेल चालू कर दिया था और उसने पहले ही सींचेन चोटे से बच्चे और चाप को ठीकाने भी लगा दिया था ली एक मिनट दोस्तो अपना फ्रैंकलिन इतनी जल्दी सींचेन को मरने नहीं देगा आगे क्या होता है पर उससे पर ले बॉक्स में जल्दी से लिख दो से पसिंचेन यार वो ग्रैनी तो सिर्प देखने में फटिचर लग लग रह थी उसका घर तो काफी पीचादम मसते यार मैं तो सोचता हूँ इस ग्रेनी को ठीकाने लगा दूँ और उसका ये घरी चोड़ी कर लेता हूँ छोड़ो यार इसको तो बाद में देख लूँगा सबसे पहले मुझे सिंचेन को खोजना पड़ेगा यार यहाँ पर तो सिंचेन मुझे कहीं पर भी कैद नहीं कर दिया हाँ यार यह बात रूम है पहले यहाँ पर देख लेता हूँ ओ भाई सबसेंचेन तो मिल गया सिंचेन क्या कर रहा है अब यार यह तो सूर नहीं रहा है इसके सास नहीं चल रही है मुझे लगता है यार इसे अच्छे से ठीक करना पड़ेगा अरे सिं अचनक से लाइच चली गई और किसी ने मेरे सर के उपर धपाक से मारा उसके बाद तो यार जब मेरी आखे खुली को आप मेरे सामने हो अरे सिंचेन जिसने तेरे सर के पीछे मारा तो वह और कोई नहीं बल्कि उस चोटे से बच्ची की ग्रैनी थी वह काफी जादा खतरन है अपने लोगों इधर से जल्दी निकलना पड़ेगा उसे मनने क्लिए लोग इसे नहीं चूड़ सकते अरे सिंचेन पहले अपनी जान बचा ले ओ भाई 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 बचे यार अगर वह हम लोगों को देख लेती ना ठीकाने लगा जेती हाई यह तो काफ़ी जादा खतरनाक है और इसी तरब देख रही है अरे भाई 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 जल्दी इदर आ इदर आ इदर आ अगर उसने हम लोगों को देख लिया तो हम लोग भाई यार कई पर चिपना पड़ेगा पन लोगों यहीं पर चिपते हैं रुग जा देखते काफी जादा खतरनाक है अगर यार हम लोग उसके आख के सामने आ गया तो हम लोगों को जिंदा नहीं छोड़ीगी एक मिनट यार यह ग्रेनी तो दूसरे तरब देख रही है सिंचन यही टाइम है हमें इस ग्रेनी को मारना पड़ेगा उसके बाद हम लोग इदर से निकल अपन लोगों के पास यही टाइम है अपन लोगों इदर से जल्दी से निकलना पड़ेगा रुख जाओ फ्रेंक्टिन मिया मैं भी आपके पीछे पीछे हूँ यार मुझे छोड़के नहीं जाना मैंने चाता यह ग्रेनी मुझे कच्चा चबाए पर आप कुछ भूल रहे हो चोटा सा बचा और अपना चौप वह दोनों के दोनों ही गाइब है हमें उन दोनों को भी बचाना पड़ेगा अरे हां सिंचन मुझे पता है और मैं भाग भी नहीं रहा हूं बस अंदर जाओंगा और जा करके धेर सारे गन ले करके आओंगा उसके बाद इस ग्रेनी की चुटी करने वाला हूं मैं अरे हां सिंचन मुझे पता है पर टेंसन क्यों लेता है मेरे पास इतने खतरनाग खतरनाग गन है ना कि भाई उसकी सारी मैजिकल पावर निकल जाएगी अरे या जाब मुझे तो लगा था कि तुझे उस ग्रेनी ने किटनैप कर लिया है पर अच्छा यार कम से कम तू तू जिन्दा है बस अपने को छोड़े बच्चे को बचाना पड़ेगा पहले अपनी जान बचाने की सोचो, बाद में उस छोड़े बच्चे को बचाना अरी यार ये ग्रैनी अच्छानक से यहाँ पर कैसी आते ही अरो फ्रेंटिन बिया, अब हमने सब कोई मनने वाले हैं, ये ग्रैनी हम लोगों को जिन्दा नहीं छोड़ेगी एक दम सही बोला बच्चे तुले, मैं किसी को जिन्दा नहीं छोड़ूगी तुम लोगों ने बहुत बड़ी गल्ती कर दी हैं, उसको तो छोड़ो, तुम्हें अपनी जान की फिकर होनी चाहिए थी अब मैं तुम लोगों के सरीर को यूज करके एक नया डीमन पैदा करूंगी फिर मुझे यहां पर कोई भी नहीं रोख पाएगा गाइस, इस इविल ग्रैनी ने अपने सीन्चेन चाप और फ्रैंकलिन सब के बाड़ी को कबजे में ले लिया था और अब इसका यूज करके वे खतरनाक मॉंस्टर डीमन को लास सेंटास में लाने वाली थी तो दोस्तों तुमें क्या लगता है ये इविल ग्रैनी आखिर क्या करना चाहती है क्या ये पूरे लास सेंटास के लोगों को मार डालेगी या इसके पीछे किसी और का हाथ है भाईयो अगर तुमें जानना है तो इसका अगला पार तुमें जरूर देखना चाहिए पर आज के लिए इतना ही होप तुम लोगों को वीडियो अच्छा लगाओगा वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट बॉक्स में मंत्रा गेमिंग ओपी लिक ना बूलना आप लोगे से मिलते हैं हम लोग कलिक और धमागेदार वीडियो में